राम राम किसान भाइयों, स्वागत है हमारे अपने YouTube channel SK all knowledge में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे कि जो हमारी साठ दिन वाली धान की फ़सल होती है, वो किस प्रकार पैदा करें और किस प्रकार उसकी देख रेख करें। तो जो किसान भाई हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास वाली घंटे को दबाना ना भूलें, ताकि मैं कोई भी किसान संबंधित जानकारी डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन सीधा हमारे किसान भाइयों तक पहुँचे। जैसा कि किसान भाइयों, मैंने अपनी पिछली वीडियो में आप लोगों को बताया था कि ये साठ दिन वाली धान की फ़सल है, तो ये लगभग हमारी चालीस से पचास दिन की होने वाली है और इसमें गबोझा बन गया है और कई कईयों में हमारी बाली का विकास हुआ है और कुछ बालियाँ जो है हमारे निकल रही हैं पौधे से। बहुत ही अच्छी धान की फ़सल यहाँ पे देखने को मिल रही है किसान भाइयों। कुछ में बालियाँ का उत्पादन होने लगा है और अभी पूर्ण रूप से हमारी बालियाँ लगभग दस से बारह दिन में बाहर निकल आएँगी और कोई कोई पौधे में जो है बालियाँ हमारी अभी दुग्धा अवस्था पे हैं। अभी ये हमारे पौधे से बाहर निकल रही हैं। ये लगभग दस से बारह दिन में बाहर निकल आएँगी। तो हमारे जो किसान भाई दिन रात मेहनत करते हैं खेतों में, उसका ये परिणाम स्वरूप है जो उनकी मेहनत रंग लाई है। अभी हम किसान भाइयों जो जून में हमारे धान की खेती, धान की रोपाई होगी, उसके विषय में मैं आप लोगों को अगला वीडियो बनाकर डालूँगा। जैसा कि किसान भाई हमारे देख रहे हैं, बहुत ही अच्छी किस्म का ये धान और बिल्कुल पौधा पौधा जो है बिल्कुल हरा और भरा खिला हुआ है। और ये इनमें जो कीटनाशक जो फंग फंकीसाइड कीट होते हैं, जो चूड़ियाँ वगैरह, वो बिल्कुल हमारी पत्तियों में एकदम कहीं पर से भी नहीं लगी हैं, क्योंकि उन्होंने दिन रात मेहनत जो की है और देख रेख रखी है अपने धान की फ़सल की। तो किसान भाइयों, कैसा लगा हमारा वीडियो? अच्छा लगा हो लाइक और कमेंट ज़रूर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए धन्यवाद। राम राम।